नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट home remedies बताऊंगा और ये home remedies काफ़ी हद तक प्रूवन है कि अगर आपके dog में बहुत सारी खुजली हो रही है, एलर्जीज़ है, किसी तरह की एलर्जीज़, तो अगर आप इसको इंस्टेंटेनियसली यूज़ करते हो तो आपके dog में सूदिंग इफेक्ट काफ़ी होगा और रिलैक्सिंग इफेक्ट काफ़ी ज़्यादा होगा, जिससे कि आपके dog को जो इचिंग है, इंस्टेंट इचिंग और हाइव्स जो आती हैं डॉग्स को, काफ़ी हद तक हम मैनेज कर सकते हैं जब तक कि इसकी प्रॉपर डायग्नोसिस ना हो और vet आइडेंटिफाई ना करे कि कारण क्या है, उसके बाद उसका जो नॉर्मल सिस्टमिक ट्रीटमेंट होता है वो स्टार्ट हो। तो चलिए इसी के बारे में आज हम आपको बताएंगे। Dog में एलर्जीज़ बहुत ही कॉमन होती हैं और इनफैक्ट जब भी कुछ इंपॉर्टेंट सीज़न जैसे कि गर्मी आ गई तो जब भी सीज़न चेंज होता है तो उसमें एलर्जीज़ काफ़ी ज़्यादा दिखती हैं। इनफैक्ट ऐसा कोई dog नहीं है जिसको एलर्जी ना हो और एलर्जीज़ के कई कारण होते हैं। इसमें टिक्स, फ्लीज, माइट्स भी हो सकता है या फिर आपके dog को जो है फूड एलर्जी हो सकती है, कोई केमिकल इंड्यूस एलर्जीज़ भी होती हैं डॉग्स को, इन्वायरमेंटल एलर्जीज़ भी हो सकती हैं किसी पेंट के कारण, किसी ग्रास के कारण, डस्ट के कारण, पोल्यूशन के कारण। तो बहुत सारे ऐसे कॉजेज़ हैं जिसके कारण से डॉग्स को एलर्जी होती है। सो अब यहाँ पे एलर्जी तो कैसे आइडेंटिफाई करना है, कौन सी एलर्जी है, इसके बहुत सारे टेस्ट भी होते हैं और सिस्टमिक एग्जामिनेशन भी vet करते हैं। तो वो तो बात की बात है, जब आप, आप अपने dog को vet के पास ले जाओगे प्रॉपर एग्जामिनेशन होगा। बट इमीडिएटली जो फर्स्ट एड होता है कि इमीडिएटली जो है डे टू डे एक्टिविटीज़ में जब भी कोई डॉग्स को एलर्जी आती रहती है, जैसे डॉग्स को हाइव्स हो गई, फेस में स्वेलिंग आ गई, बहुत ज़्यादा चू कर रहा है, लिक कर रहा है पॉज को, इचिंग कर रहा है, अपने कानों को हिला रहा है, स्क्रैचेस कर रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट डॉग्स की बॉडी में पड़ता है। काफ़ी ज़्यादा आपको भी ख़राब लगता है कि हमारे डॉग्स को इतनी इचिंग हो रही है और वो काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल महसूस करता है। सो, ऐसे सिचुएशंस में क्या होता है कि हमको कुछ ना कुछ ऐसे एंटी एलर्जिक मतलब कि सप्लीमेंट्स हों या फिर एंटी एलर्जिक बेदिंग हो, जिसको अगर हम घर पे ही home remedies के फॉर्म में अगर हम यूज़ करें तो काफ़ी हद तक हम जो है इस कॉज को सप्रेस कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए कंट्रोल नहीं हो रहा है तो, तो vet एग्जामिनेशन करना पड़ेगा। तो कुछ home remedies के बारे में आज मैं बताऊंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर से ज़रूर घर में रखिए। तो इसी के बारे में हम top 5 home remedies के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1 है एलोवेरा जेल। एलोवेरा घृत कुमारी जिसे हिंदी में कहते हैं, आपके घर में, हमारे घर में हर जगह कॉमन है। इनफैक्ट ह्यूमंस कॉस्मेटिक्स में भी काफ़ी यूज़ किया जाता है। इसकी जो नेचुरल प्रॉपर्टी क्या है कि ये soothing, relaxing and cooling effect देता है। तो soothing, relaxing and cooling effect के कारण अगर हम किसी भी एरिया में इस जेल को डायरेक्टली, अगर जैसे मान लीजिए आपके dog को काफ़ी ज़्यादा इचिंग हो रही है, पर्टिकुलर एरिया में हॉटस्पॉट बन गया है, आप इमीडिएटली एलोवेरा जेल लेके उसको लगा दीजिए। तो उससे क्या होगा कि आपको, आपके dog को जो सूदिंग रिलैक्सिंग इफेक्ट मिलेगा, तो वो हाइव्स या फिर वो जो हॉटस्पॉट बनने वाला है फ्यूचर में वो मिनिमाइज हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो आप ये एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा के बहुत सारे शैम्पूज़ भी मार्केट में उपलब्ध हैं। मैं अमेज़ॉन की एफिलिएट साइट भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, जहाँ से आप एलोवेरा के अच्छे अच्छे कंपनीज़ के प्रोडक्ट भी आप शैम्पू के फॉर्म में रेगुलर यूज़ में आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आप एलोवेरा जेल को आप यूज़ कीजिए, ये बहुत ही अच्छा है। इनफैक्ट आप घर में भी एलोवेरा के प्लांट्स को कट करके उसके जो जेल है निकाल के डायरेक्टली लगा सकते हैं, तो वो रॉ फॉर्म में है, it is also good. Okay, second number है Apple Cider Vinegar. ये सिरके के फॉर्म में आता है, लिक्विड फॉर्म में आता है। आपको क्या करना है कि ये बेसिकली क्या होता है, अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बोलें तो ये नंबर वन तो इसको सूदिंग इफेक्ट है और दूसरा है फ्ली रिपेलेंट है, पावरफुल फ्ली रिपेलेंट है। जो फ्लीज स्मॉल छोटे छोटे कीड़े होते हैं बॉडी में, उड़ते हैं, बहुत बहुत तेज़ी से बाइट करते हैं और लगातार काफ़ी ज़्यादा बाइट हो, हो जाने से डॉग्स को फ्ली एलर्जी डर्मेटाइटिस हो जाता है, एफ ए डी हो जाता है। तो अगर आपको नेचुरल कोई सोल्यूशन चाहिए तो उसके लिए बेस्ट है Apple Cider Vinegar. आप इसको जो है कैसे यूज़ करना है, 50 एम एल आप ले लीजिए इसको और 50 एम एल पानी ले लीजिए, दोनों को मिक्स करके स्प्रे बॉटल में रख दीजिए और उसके बाद फिर जो आप जो है स्प्रे कीजिए, रेगुलर यूज़ पे आप कर सकते हैं, इचिंग नहीं होगी। सेकेंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ है इसको ध्यान में रखने का कि किसी भी ओपन एरिया पे या कट हो या एब्रेशन वुंड हो, स्किन ओपन हो गई तो आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इचिंग रिलैक्सेशन नहीं देगा और इरिटेशन पैदा करेगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट होम रेमेडी है वो है ऑनियन, प्याज। प्याज हर घर में कॉमन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइटोकेमिकल्स इसमें पाए जाते हैं, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट फाइटोकेमिकल्स का नाम बताऊंगा, वो है क्वेरसेटिन। क्वेरसेटिन जो है it's a very important and potent phytochemicals और इसकी जो प्रूवन प्रॉपर्टी ये है कि it is proven anti inflammatory, anti allergic, anti you know carcinogenic and इसके पास हीलिंग प्रॉपर्टी काफ़ी अच्छी है। तो ये सब इंपॉर्टेंट इसके पास प्रॉपर्टी होने के कारण इसको जो है काफ़ी हद तक जो है हम लोग जो है ह्यूमन की अगर बात करें तो उसमें जो है इन्फ्लेमेशंस, एलर्जिक इश्यूज़ में यूज़ किया जाता है। डॉग्स में भी क्वेरसेटिन यूज़ किया जाता है पर इंडिया में अवेलेबल नहीं है, ये बाहर के मार्केट में अवेलेबल है, आप सर्च कर सकते हैं और काफ़ी एक्सपेंसिव भी है। तो फ़िलहाल क्योंकि ये इंडियन मार्केट्स में है नहीं, तो हम लोग बेसिकली क्या है कि जो इसका सोर्स है ओनियन, उसको हम यूज़ करके काफ़ी हद तक हम इसमें एलर्जी को कंट्रोल कर सकते हैं डॉग्स की। करना क्या है कि इसको हमें जो है भाप से पकाना है, स्टीम बॉयल कर लेना है और उसके बाद फिर जो है इसको ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करके इसको पेस्ट बना लेना है, पेस्ट को ठंडा कर लेना है और फिर इसको डब्बे में रख लेना है। फिर उसी को जो है आपको जो है जहाँ जहाँ इचिंग हो, नहलाने से पहले आधे घंटे पहले डॉग्स को उस एरिया में आप अच्छी तरह से इसको लगा देंगे। लगाने से क्या होगा कि फिर जो है वो अपनी प्रॉपर्टीज़ करेगा।
और फिर उसके बाद एक घंटे के बाद फिर आप शैम्पू से या पानी से धुल दीजिए। तो इससे जो है क्या होगा कि इचिंग, रैशेस जो भी आने वाले हैं डॉग्स को वो कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएंगे। तो it's wonderful property और आप ज़रूर इसको यूज़ कीजिए और जैसा मुझे बताइए। स्टीम बॉयल मैंने इसलिए किया क्योंकि जो उसके स्ट्रॉन्ग एरोमा होता है वो ख़त्म हो जाती है, तो उसके बाद आसानी से आप डॉग्स को यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं, आपको भी आइज़ में प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, so that is important. Other जो इंपॉर्टेंट home remedies है जो कि काफ़ी आसानी से घर में मिलती है वो है coconut oil, नारियल का तेल। Coconut oil जो है वो बेसिकली क्या करते हैं कि कई तरह के फॉर्म में पाया जाता है, बट सबसे बेस्ट एडवाइजेबल वो है कि वो जो कोल्ड प्रेस हो, cold press virgin coconut oil. तो आप cold press virgin coconut oil को यूज़ करेंगे। इसको आप खिला भी सकते हैं डॉग्स को और लगा भी सकते हैं। तो it's both way, it is palatable as well as मतलब कि ये कंज्यूम कर सकते हैं और it's completely safe. सो ये बहुत अच्छा है और आप इसको यूज़ कर सकते हैं। फाइनली है ओट मील। ओट मील बेसिकली क्या है कि जो ओट्स होती हैं जई, उसकी हम लोग रोटी भी खाते हैं, कई लोग पंजाबी काफ़ी ज़्यादा खाते हैं। तो जई जो है इसको आपको ग्राइंड कर लेना है, पाउडर फॉर्म में आटा बना लेना है इसका, और इसके बाद फिर इसमें पानी मिला के जो है इसको पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद फिर आपको जो है इसको यूज़ करना है। ओट मील जो है बहुत ही अच्छा है। इनफैक्ट आजकल काफ़ी ज़्यादा ओट मील के शैम्पू भी आते हैं, तो उसमें कई सारे और इंग्रेडिएंट होते हैं, तो आप रॉ फॉर्म में नेचुरली आप यूज़ कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा soothing, relaxing, anti itching property है ओट मील में, और काइटोसनाइड होता है इसमें, तो इसमें जो है एक स्किन बैरियर भी हो जाता है। तो this is good property of oatmeal, आप इसको यूज़ कीजिए, स्किन की एलर्जीज़ में काफ़ी हेल्पफुल है। तो ये top 5 home remedies हैं जो कि आप फॉलो कर सकते हैं, घर में आप यूज़ कर सकते हैं, और dog की कभी भी कोई एलर्जीज़ हो रही है तो उसमें काफ़ी हद तक आप इसको आप मैनेज कर सकते हैं।
डॉक्टर मिश्रा से बात करने के लिए आप call me for app application को डाउनलोड कर लीजिए। प्ले स्टोर या ऐप स्टोर में call me for app search कीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद फिर आपको कॉल मी फॉर ऐप से उनकी आईडी को सर्च करना पड़ेगा, doctor Mishra at C M four. उसके बाद उनकी अवेलेबिलिटी को चेक कीजिए। उसके बाद कॉल मी फॉर वैलेट को रिचार्ज कीजिए, मनी ऐड कीजिए, और मनी ऐड करने के बाद फिर आप जो है उनसे आसानी से बात कर सकते हैं जब भी वो अवेलेबल हों। Thank you.